हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr. V P Gupta. आज हम कल की क्लास को आगे बढ़ाते हुए alternation of generation in bryophytes के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता क्या है। जैसे आप देखते हैं कि ऑलमोस्ट सभी ऑर्गेनिजम्स के अंदर दो जनरेशन पाई जाती है। एक होती है हैप्लॉन्टिक या जिसको हम गैमेटोफिटिक फेज कहते हैं, जिसमें क्रोमोसोम का नंबर होता है एन। Is it clear? और दूसरी फेज होती है स्पोरोफिटिक या डिप्लॉन्टिक फेज, जिसमें क्रोमोसोम का नंबर होता है टू एन। अब जैसे हम हमारी बात करते हैं तो हमारी पूरी बॉडी या डोमिनेंट फेज हमारी टू एन है, यानी कि हम क्या हैं, डिप्लॉन्टिक है। बट हमारे गैमेट्स वो भी एक फेज है, वो भी एक जनरेशन है, जिसे हम क्या कहते हैं, हैप्लॉन्टिक या गैमेटिक फेज कहते हैं, और वो होती है एन नंबर। तो बात आती है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन क्या है, यानी जनरेशन का बदलते रहना, बदलते रहना यानी गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट बनना और फिर स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट बनना, ये सिलसिला चलता रहता है, जिसको हम क्या कहते हैं, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। अब bryophytes में अगर आप देखते हो तो आपको क्लियर कट दो मॉर्फोलॉजिकल फेज दिखाई देती है, दो फेजेस दिखेंगे आपको, जिसमें आप देखते हैं जो मैं जनरल करेक्टर में आपको बताया था कि ब्रायोफाइट की डोमिनेंट फेज गैमेटोफाइट होती है, यानी जो भी थैलस आप देखते हो वो क्या होती है, गैमेटोफाइट, यानी उसके अंदर क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं, एन। आप यहाँ एक बार देखें डायग्राम को, ये देखिए, ये आप देख रहे हैं एन फेज है। मैंने एक एग्जाम्पल लिया है रिक्सिया। रिक्सिया में आप देखिए पूरा थैलस जो आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा एन है, यानी इसकी हर सेल के अंदर क्रोमोसोम का नंबर एन होगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इस डोमिनेंट फेज पर ही इसके सेक्स ऑर्गन डेवलप होंगे। मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में कि एंथेरिडियम मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है और आर्किगोनियम फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। एंथेरिडियम के अंदर बनता है क्या, स्पर्म या एंथ्रोजोइड, ये सब भी एन है, एंथ्रोजॉइड भी एन है। आर्किगोनियम, आर्किगोनियम में एग होगा या ओवम होगा। तो आप देखिए ये सारी फेजेस एन है क्योंकि ये एन थैलस से बन रही है। अब क्या होगा, ये दोनों गैमेट स्पर्म और एग फ्यूज हो जाएंगे। मैंने आपको बताया था मैलिक एसिड रिलीज करेगा ये और उसकी तरफ एंथ्रोजॉइड या स्पर्म अट्रैक्ट होगा और इसको फ्यूज कर देगा, यानी मेल और फीमेल न्यूक्लियस फ्यूज होकर के जाइगोट बनेगा। और वो जाइगोट कैसा होगा, two N. Is it clear? अब टू एन फेज स्टार्ट हो गई जाइगोट में। जाइगोट यहाँ से अलग नहीं होता है। एल्गी में तो क्या होता है कि जाइगोट बन के पानी में चला जाता है, लेकिन यहाँ ये आर्किगोनियम में ही रहेगा जाइगोट और यहीं डेवलप होगा स्पोरोफाइट में। पहले इसमें डिवीजन होगा ट्रांसफर, तो दो सेल बनेगी, फिर इसके अंदर डिवीजन होगा वर्टिकल, चार सेल बनेगी, और फिर आप देखेंगे एक ग्लोबुलर सेलुलर एक एम्ब्रियो लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। अब क्या होगा, इस एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होगा तो इससे क्या बनेगा, स्पोरोफाइट। आप देखिएगा ये एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है जो टू एन है, इसमें जो सेल होगी वो बनेगी, अंदर वाली होगी एंडोथीसियम, ठीक है, और बाहर में एम्पीथीसियम भी होंगी। जो हम डेवलपमेंट पढ़ेंगे वहाँ बात करेंगे। हमें अभी क्या है देखना है इससे कि यहाँ पर जो ये बना है हमारा स्पोरोगोनियम, ये क्या होता है कि कुछ में तो यहीं डायरेक्ट फुट और सीटा डेवलप नहीं होते हैं, बट बहुत से जो bryophytes हैं जैसे फुनेरिया है, मार्केंसिया है, उसमें फुट सीटा कैप्सूल बनता है और फिर कैप्सूल के अंदर स्पोर मदर सेल बनती है। क्या बनती है? Spore mother cell. ये स्पोर मदर सेल मियोसिस करती है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा तो मियोसिस से जो स्पोर बनेगा वो एन होगा। स्पोर मदर सेल तो टू एन होगी, लेकिन जब इसमें मियोसिस हो जाएगा तो इससे चार स्पोर बनेंगे और चारों स्पोर एन होंगे, और स्पोर के जर्मिनेशन से फिर ये बन जाएगा गैमेटोफाइट। तो आपने देखा कि गैमेटोफाइट से पहले ये बना स्पोरोफाइट, फिर स्पोरोफाइट से क्या बना, गैमेटोफाइट। तो इस तरह से जनरेशन है जो अल्टरनेट कर रही है, ठीक है। गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट बनता है और स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट बनता है। इसी को हम क्या कहते हैं, ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। अगर इसका सिक्मिक डायग्राम देखें तो आप देख सकते हैं वही ये आपको एग्जाम में बना के आना होता है। ब्रायोफाइट से फीमेल में क्या बनेगा? आर्किगोनियम। मेल के अंदर एंथ्रीडियम। दो अलग अलग थैलस होंगे तो अलग अलग ही सेक्स ऑर्गन डेवलप होंगे। इसमें एग, इसमें एंथ्रोजॉइड, दोनों फर्टिलाइजेशन करेंगे। फर्टिलाइजेशन को आप सिनगेमी भी कह सकते हैं। तो यहाँ तक सारा एन फेज होगा, गैमेटोफाइट जिसे हम बोलेंगे। फिर जाइगोट बनेगा, जाइगोट से एम्ब्रियो, एम्ब्रियो से स्पोरोगोनियम या स्पोरोफाइट, और उसके कैप्सूल में स्पोर मदर सेल जिसके अंदर मियोसिस होगा और मियोसिस से स्पोर बनेगा। स्पोर जर्मिनेट होकर के जैसे रिक्सिया में तो डायरेक्ट ब्रायोफाइट बनेगा, ये डायरेक्ट गैमेटोफाइट बन जाएगा, और फुनेरिया वगैरह में प्रोटोनीमा बनेगा, फिर ये बनेगा गैमेटोफाइट। Is it clear? और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो मैंने पिछली क्लास में बात की थी उससे भी ये बनते रहते हैं। फेजेस चेंज, उसमें अल्टरनेशन जनरेशन नहीं होता है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही देखने को मिलता है। तो ये क्लियर हुआ आपको अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन? तो देखिएगा यहाँ देखिए, तो मैंने वही बात आपको बताई कि ब्रायोफाइटा में दो मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट फेज आपको दिखाई देती है। एक गैमेटोफाइट जो थैलोइड होती है, वेल डेवलप्ड फेज होती है, सेक्स ऑर्गन इसी में डेवलप होते हैं, और इस फेज में ही, और ये फेज बनती कैसे है? स्पोर के जर्मिनेशन से ही बनती है। अभी मैंने आपको बताया। स्पोरोफिटिक फेज क्या है? जो टू एन होगी, जो फर्टिलाइजेशन से डेवलप हुई होगी एंथ्रोजॉइड और ओवम के, और टू एन स्ट्रक्चर जो जाइगोट बनेगा वो जाइगोट डेवलप करता है स्पोरोफाइट में, जिसमें तीन चीज़ें होती हैं, फुट, सीटा और कैप्सूल। Is it clear? अब आप देखें कैप्सूल के अंदर स्पोर मदर सेल डेवलप होगी, उसके अंदर मियोसिस हो जाएगा जिससे स्पोर बनेंगे, और ये स्पोर बनने के बाद जर्मिनेट करके फिर से गैमेटोफाइट बना देंगे, और ये सिलसिला चलता रहता है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन चलती रहती है। तो ये था bryophytes के अंदर पीढ़ी एकांतरण या alternation of generation. Thank you.